इनमें हमारा यही जजमेंट रहता है कि कौन से पत्थर को कैसा तोड़े और यह कौन सा कलर कितने अंदर तक है, यह कौन सी आकृति कितने डीपली स्टोन में वर्णित है। यह हमारा जजमेंट है, यही हमारी सीख है कि हम पत्थर को देख के बता देते हैं कि पत्थर में कितनी गहराई तक यह कलर है और पत्थर को कहाँ से काटे, कहाँ से तराशे कि यह जो चिन्ह है कहाँ तक कैसा बने।
अभी हम आए हैं नामदेव शिवलिंग में। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम हितेश नामदेव है।
हितेश नामदेव जी, कितने सालों से ये व्यवसाय कर रहे हैं?
ये हमारी तीसरी पीढ़ी हो गई इस व्यवसाय को करते करते, शिवलिंग निर्माण का कार्य करते करते। ग्राम का सबसे पहला नर्मदेश्वर शिवलिंग को तराशने का काम स्वर्गीय श्री मांगीलाल जी नामदेव जी द्वारा किया गया था, जिन्हें प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी नर्मदेश्वर शिवलिंग भेंट किया गया था तेरह दिन के कार्यकाल में, जब वह प्रधानमंत्री बने थे तब।
और ये जो शिवलिंग का आप काम करते हैं, कहाँ तक पढ़े आप?
मेरा मेरा मास्टर ग्रेजुएशन कंप्लीट है और यह शिवलिंग का कार्य हम बचपन से मैं देख रहा हूँ, पिताजी और दादाजी के समय से हो रहा है। यहाँ बने शिवलिंग विदेशों में भी भेजे जाते हैं। विश्व में ऐसा कोई सा बड़ा मठ मंदिर नहीं है जहाँ नर्मदेश्वर शिवलिंग की पूजा नहीं की जा रही है। विश्व का एकमात्र स्थान है ग्राम बकावा, जहाँ नर्मदेश्वर शिवलिंग का निर्माण किया जाता है और यहीं से बारह ज्योतिर्लिंग, तीर्थ स्थलों और जितने भी पवित्र देव स्थान हैं उन सभी स्थानों पर नर्मदेश्वर शिवलिंग को भेजा जाता है और आम जनमानस को दिया जाता है ताकि वह इनकी पूजा कर सके और भगवान शिव को आराध्य मानकर इनकी अर्चना कर सके।
आप लोग ये खुद काम करते हैं या किसी को आदमी को रखकर काम करवाते हैं?
देखिए, यह काम ऐसा है कि कोई भी एक व्यक्ति मिलकर यह पूर्ण कार्य नहीं कर सकता। जितना भी काम होता है, हर काम की एक सीढ़ी रहती है, स्टेप बाय स्टेप काम होता है। वर्करों के बीच रहकर हमें भी वर्कर जैसा ही काम करना पड़ता है ताकि पता चले कि कार्य किस तरीके से हो रहा है।
ये जो शिवलिंग को आप बनाते हैं उस समय आपके मन में कैसी भावनाएं रहती हैं?
देखिए, नर्मदा नदी से जैसे ही पत्थर को निकाला जाता है किनारे पर से, नर्मदा नदी में से बने बनाए शिवलिंग नहीं निकलते। बेडोल टोल गोल लड्डू के समान टेढ़े मेढ़े पत्थर निकलते। आपने पुराने मंदिरों में देखा होगा कि पुराने जो भी नर्मदेश्वर शिवलिंग है वो एकदम अंडा आकार है, थोड़े टेढ़े मेढ़े गोल है, 75% गोल रहते। मगर इस आधुनिक दौर में समय के साथ इस कार्य ने गति पकड़ी और उस समय के प्रथम शिवलिंग निर्माता ग्राम बकावा के मांगीलाल जी नामदेव ने सर्वप्रथम पत्थर को पत्थर से टीच टीच कर शिवलिंग का गोल आकार दिया, फिर पत्थर से घिस घिस कर उसे चिकना किया। पुराने समय में एक शिवलिंग को बनने में लगभग 20 से 25 दिन का समय लगता था।
अभी ये जो देखिए, जैसे कि क्या नाम बताया आपने?
हितेश नामदेव।
हितेश भाई बता रहे हैं कि पुराने समय में ये इतना आधुनिक फैसिलिटी नहीं था, कुछ यंत्र सामग्री नहीं थी, तो हाथ से ही पत्थर को।
कुछ भी नहीं था।
ऐसे घाट दिया जाता था, उसको आकार दिया जाता था। और स्वर्गीय मांगीलाल जी इस काम में, इस व्यवसाय में पीढ़ी दर पीढ़ी से ये करते आ रहे थे। और यहाँ के इनके मुताबिक, इनके बताए जाने के मुताबिक ये जो पहले इंसान थे जिन्होंने नर्मदेश्वर शिवलिंग को आकार देने का काम शुरू किया था, तो इस तरह से जब हम इन्होंने शुरुआत की थी तो ये टेढ़े मेढ़े पत्थर से इसको तराशने के लिए इन्होंने पत्थर से पत्थर को घाट दिया था, उसे पॉलिश किया था। तो ये बहुत ही बेहतरीन कामगिरी थी। लेकिन आज के ये इस यंत्र युग है ये, तो यंत्र युग में आज भी कई तरह के यंत्र आ गए हैं जिसके वजह से ये काम बहुत आसान हो गया है। और ये बता रहे हैं हितेश भाई कि माननीय वड़ा प्रधान श्री भी को भी ये भेंट दे चुके हैं। और इस तरह से हम आए हैं बकावा गांव के अंदर, जहां पर सबसे बड़ी ये जो शिवलिंग की दुकान है, नामदेव शिवलिंग आर्ट एनएसए, जिनके ओनर है हितेश भाई नामदेव, जिनको मिलकर बहुत ही खुशी हुई। हितेश भाई, क्या संदेश देना चाहेंगे दर्शकों को?
देखिए, हमारा यही संदेश है कि सभी अपने धर्म और संस्कृति को मानते रहे, भगवान शिव को भी मानते रहे और जो भी आराध्य देव है आप सभी भगवानों की पूजा करते रहिए और अपने धर्म का प्रसार प्रसार करते रहिए।
ये जो शिवलिंग बना है, ये इसमें कोई आर्टिफिशियल है या फिर इसको ये पत्थर ही ऐसा होता है?
जी जी बिल्कुल, ये आप जो देख रहे हो ना, ये पत्थर ही ऐसा है। नर्मदा, हाँ, कलर भी कुदरती है।
कलर भी ऐसा है।
नर्मदा नदी भारत, देखिए अपने विश्व में दो ही नदियों का पत्थर पूजा जाता है, एक गंगा गंडकी नदी नेपाल में, जिनके पत्थर शालिग्राम के रूप में पूजे जाते हैं, और दूसरी maa narmada, जिनके पत्थर भगवान शिव के रूप में पूजे जाते हैं, जिन्हें वरदान मिला है पुराणों के अनुसार कि maa narmada का हर कंकर कंकर शंकर है। आप नर्मदा नदी में से अगर एक कंकर भी लाते हो और उनकी भी पूजा करते हैं तब भी वही भोलेनाथ प्रसन्न होंगे, और हमारे यहाँ जो शिवलिंग बन रहे तब भी वही भोलेनाथ प्रसन्न होंगे। ऐसा जरूरी नहीं है कि शिवलिंग बना बनाया है तो ही भोलेनाथ प्रसन्न होंगे। नर्मदा नदी का हर कंकर कंकर शंकर कहलाता है।
बहुत ही बड़ी बात कह दी है हितेश भाई ने कि maa narmada का हर एक कंकर, उसमें भगवान शंकर का वास है। एक बहुत ही पुरातन काल से हमारे पुराण में हम जैसे कि पहले भी बता चुके हैं कि maa narmada के ऊपर ही एक पुराण है, जो हमारे 18 पुराण है उसमें से नर्मदा पुराण को ही एक स्थान दिया गया है। maa narmada का दर्शन मात्र से हमारे सभी पापों में से हम मुक्त हो जाते हैं। तो ऐसा ये शिवलिंग का व्यवसाय यहाँ बकावा गांव में चल रहा है और पीढ़ी दर पीढ़ी ये लोग यहाँ पर अपने इस कार्य को बतौर खुशी खुशी ये कर रहे हैं और देश और दुनिया को ये अपने व्यवसाय से और एक प्रकार की, एक तरह की धार्मिकता जो हमारे देश में बढ़ रही है और यहाँ से इस नर्मदेश्वर शिवलिंग का व्यवसाय पूरे विश्व में चल रहा है। तो आप सभी से निवेदन है कि अगर आप यहाँ पर आते हैं तो खरगोन ज़िले में ये बकावा गांव पड़ता है, omkareswar से 40 किलोमीटर की दूरी पर है और यहाँ पर नामदेव, अ, शिवलिंग आर्ट नाम की जो दुकान है और इनके स्वर्गीय पिताश्री दादाजी जिन जिनका नाम है मांगीलाल, जिन्होंने सर्वप्रथम, ये आप देखेंगे ये अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ भी इनका आप देख सकेंगे कि इनके द्वारा उनका सम्मान भी किया गया था, जिसको यहाँ स्मृति के रूप में भी रखा गया है और बहुत ही बढ़िया ये काम यहाँ पर हर एक तरह की मूर्ति मिल जाती है।
दादाजी मांगीलाल।
यहाँ पर क्या रेट रहता है और किस कितने इंच से लेकर कितने फीट की मूर्ति मिल जाती है शिवलिंग?
हाँ देखिए यहाँ पर दस रुपये से स्टार्टिंग है कि दस रुपये का शिवलिंग को बनने में लागत लगता है और बड़ा से बड़ा आपको चौबीस फीट तक का शिवलिंग मिल सकता है। अभी तक का सबसे बड़ा शिवलिंग चौबीस फीट का बना है, जिसका वजन छाछठ टन है, जो तत्काल में अभी हैदराबाद में स्थापित है। आप जहाँ कर उस जाके उसका दर्शन लाभ ले सकते हो, जो विश्व का या भारत का हा हैंडमेड हाथ से तराशा हुआ सबसे बड़ा शिवलिंग है अभी के युग में।
हैदराबाद में ये जो यहाँ का शिवलिंग चौबीस फीट हाइट का और जिसका वजन छियासठ टन कहा जाता है, जिसको हैदराबाद में लगाया गया है शिव मंदिर में, वो भी यहीं से ये नामदेव शिवलिंग आर्ट की ओर से भेजा गया है। तो ऐसा बहुत ही वर्ल्ड फेमस ये जगह है और मेरे सभी गुजरात और मध्य प्रदेश के सभी दर्शकों से निवेदन है कि अगर आप बकावा में आते हैं या तो आप यूट्यूब ऊपर सर्च करेंगे, गूगल के ऊपर सर्च करेंगे तो आपको ये नामदेव शिवलिंग आर्ट्स के नाम से मिल जाएगा और यहाँ आने का पूरा मैप भी आपको दिख जाएगा। तो अवश्य यहाँ पर मुलाकात लीजिए और भगवान शिव शंकर का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।